हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है इस क्लास में। आपका जो है स्पोकिंग सेंटेंस शुरू किया गया है, या उसका पार्ट 2 है, जिसमें हम स्पोकन सेंटेंस जो आप डेली यूज कर सकते हैं बोलने में, उस प्रकार के सेंटेंस को हम इसमें शुरू कर किए हुए हैं, जिसका यह दूसरा पार्ट है। पहले वाले में आपको फॉन्ड ऑफ के बारे में बताया गया था, तो इसमें हम कुछ और स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में देखिए हम डिस्कस करेंगे जो आपका है, यहाँ लिखा गया है फेड अप विथ, ठीक है। फेड अप विथ का इस्तेमाल करेंगे। फेड अप विथ मतलब होता है ऊब जाना, ठीक है। अगर आप किसी काम से ऊब गए हैं या तंग आ गए हैं तो उस कंडीशन में हम फेड अप विथ का यूज करेंगे, फेड अप विथ, ठीक है। यदि आप किसी चीज़ से ऊब गए हैं या तंग आ चुके हैं या परेशान हो गए हैं या किसी काम से परेशान हो गए हैं, दोनों कंडीशन में हम फेड अप विथ का यूज करेंगे। तो फ्रेंड देखिए, सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद में वर्ब बी यानी is, am, are, was, were में से आप कुछ लगा देना है। देन आपको फेड अप विथ लगाना है और इसके बाद में अगर काम है, काम से आप उब गए हैं तो वहाँ जीरेंड यूज करना है। जीरेंड का मतलब आपका वी फोर, वी फोर का मतलब होता है वर्ब में आई एन जी लगा देना, ठीक है। जैसे आप पढ़ते पढ़ते उब गए हैं तो पढ़ना वर्ब है तो वहाँ पे हम रीडिंग लगाएंगे, ठीक है। और समथिंग का मतलब किसी चीज़ से, कोई नाउन या प्रोनाउन यहाँ यूज करेंगे। अगर किसी चीज़ से उब गए हैं तो उसको वही लिखेंगे, लेकिन अगर किसी काम से उब गए हैं, किसी काम को करते करते उब गए हैं तो हम जीरेंड वर्ब में आई एन जी लगाएंगे, ठीक है। Subject is am are plus fed up with, फिर आपको जो भी काम से उब गए हैं उसको लगाएंगे, ठीक है। चलिए हम लोग एग्जाम्पल से देखते हैं, अभी आपको बढ़िया से समझ में आ जाएगा। चलिए, कह रहा मैं तुमसे उब गया हूँ, ठीक है। यहाँ जो है यह समथिंग है, कुछ किसी चीज़ से उब जाना, ठीक है। मैं तुमसे उब गया हूँ या मैं तुमसे तंग आ गया हूँ, मैं तुमसे परेशान हो गया हूँ, इस प्रकार के सेंटेंस को बोलने के लिए आपको सब्जेक्ट यूज करना है। आई, आई के साथ एम होगा, अब लगाना आपको फेड अप विथ, ठीक है। देन तुमसे का you, I am fed up with you. करा मैं इस ज़िंदगी से उब गया हूँ, ठीक है। तो आई, आई के साथ में एम, अब लगाना फेड अप विथ। अब किससे उब गए हैं? इस ज़िंदगी से, तो this life. I am fed up with this life, मैं इस ज़िंदगी से उब गया हूँ, या मैं अपनी ज़िंदगी से उब गया हूँ, तो I am fed up with my life, ठीक है।
मैं इस नौकरी से उब गया हूँ, I am fed up with this job, ठीक है ना। इस प्रकार से आप कई सेंटेंस को बोल सकते हैं। वह तुमसे उब गया है तो वह के वह का ही और ही के साथ में इज लगाएंगे, ठीक है। He is fed up with you, तुमसे का you, he is fed up with you, वह तुमसे उब गया है, परेशान हो गया है, ठीक है। मैं तुम्हारे रोज़ के नखरे से उब गया हूँ, मतलब मैं तुम्हारे रोज़ के नखरों से उब गया हूँ, तो I am लगाना है आपको फेड अप विथ यू, ठीक है। I am fed up with लगाना है अब रोज़ के नखरों से, ठीक है, और तुम्हारे, तो पहले हम तुम्हारे का लिखेंगे योर, और रोज़ का एवरीडे, और नखरों का टेंट्रम्स। तो I am fed up, I am fed up with your everyday tantrums, मैं तुम्हारे रोज़ के नखरों से ऊब गया हूँ। करा मैं इस मोबाइल से उब गया हूँ, I am fed up with this mobile. तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अनेक सेंटेंस बना सकते हैं। अगर आप किसी चीज़ से, किसी व्यक्ति से, किसी भी चीज़ से उब गए हैं तो आप फेड अप लगाएंगे, देन आप उस चीज़ को लिखेंगे, ठीक है। अब हम कुछ वर्ब वाला भी एग्जाम्पल को देख लेते हैं। वर्ब वाले में क्या होगा कि आप काम को करते करते उब जाते हैं, ठीक है। जैसे कह रहा कि मैं यहाँ रहते रहते उब गया हूँ, ठीक है, किसी काम को करते करते उब जाना, तो वहाँ भी हम फेड अप लगाएंगे। तो I am fed up with, अब जो रहना, रहने का लिए होता है, बट हम जीरेंड यानी I N G वाले फॉर्म को यूज करेंगे, तो लिविंग और हियर, यहाँ का हियर हो गया। I am fed up with living here, मैं यहाँ रहते रहते उब गया हूँ। क्या मैं अकेले बैठे बैठे उब गया हूँ, ठीक है, मैं अकेले बैठे बैठे उब गया हूँ, तो I am fed up with बैठने का हो जाएगा सिटिंग, अकेले का alone. I am fed up with sitting alone. वह खाना बनाते बनाते उब गई है, तो सी के साथ में इज लगाएंगे। She is fed up with, खाना बनाने का होता है कुकिंग और खाना का food. She is fed up with cooking. तो इस प्रकार से आप दोनों प्रकार के बना सकते हैं। किसी चीज़ से उब जा रहे हैं तब भी आप यहाँ उसका यूज करेंगे, ठीक है, और किसी काम को करते करते उब जा रहे हैं तभी विथ के बाद में आप उसको यूज करेंगे I N G के साथ में, ठीक है ना। जैसे मैं पढ़ते पढ़ते उब गया हूँ, I am fed up with reading. मैं पढ़ाते पढ़ाते उब गया हूँ तो I am fed up with teaching, ठीक है। इस प्रकार से आप कई सेंटेंस को बना सकते हैं, बोल सकते हैं। आप सब्जेक्ट चेंज करिए और आप जिस चीज़ से उब जा रहे हैं उसको लगाइए, या आप वर्ब चेंज करिए, आप हज़ारों सेंटेंस को इस प्रकार से बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप शेयर और कमेंट भी करिए, ठीक है। और यह आपका स्पोकन सेंटेंस जो आपको दिया जा रहा है, यह इसकी दूसरी क्लास थी। बाकी हम अगले क्लास में कुछ और लेकर आएंगे। तब आप सभी लोग का देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks all of you.